So hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Defence Point पर। और हमारे आज के इस वीडियो में हम देखेंगे मिसिंग नंबर यानी कि लुप्त संख्या का पार्ट टू। दोस्तों इससे पहले जो है मैंने आपको पार्ट वन प्रोवाइड करवा दिया है, तो अगर आप लोगों ने अभी तक उस वीडियो को एक्सेस नहीं किया है तो उसकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के नीचे Description बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से उसे देख सकते हो। लेकिन आज का ये वीडियो शुरू करने से पहले बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको यहाँ पर दिया हुआ है कि which is best suited to be placed in the place of question mark in the figure, यानी कि ये जो नीचे आपको फिगर दिया हुआ है इसमें आपको बताना है कि ये जो क्वेश्चन मार्क है ये किसको रिप्लेस करेगा ऑप्शंस में से, ठीक है। तो देखिए भाई यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। तो भाई मैं पहली कॉलम को यहाँ पर चूज़ करता हूँ, यानी कि वन थ्री थ्री और फोर्टी नाइन वाली को, ठीक है। तो यहाँ पर जो है भाई मैं पहली कॉलम को चूज़ कर लेता हूँ। तो अगर मैं वन प्लस थ्री और प्लस थ्री इन तीनों को ऐड करूँ तो देखिए मुझे क्या मिलेगा, तीन प्लस तीन कितना हो जाएगा, छः और एक सात, ठीक है, सात मिल गया। अब देखिए अगर मैं सात का स्क्वायर कर दूं यानी कि वर्ग कर दूं तो मुझे क्या मिल जाएगा, नीचे वाला नंबर 49 मिल जाता है, ठीक है। यानी कि ये जो 49 दिया हुआ है ये मुझे मिल चुका है। तो सेम यही चीज़ जो है भाई आपकी दूसरी कॉलम में भी लगने वाली है। तो यहाँ पर देखिए फोर प्लस थ्री और प्लस वन ये कितना हो जाएगा, ये आपका भाई हो जाएगा टोटल एट, क्योंकि चार प्लस तीन सात और एक आठ। अब देखिए आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, ये भी हमें यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। तो सेम इसी तरीके से जो है भाई हम लोग बता सकते हैं कि ये जो सिक्स यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है इसकी जगह पे क्या आएगा। तो देखिए पहली जगह पे हमें बताना है कि क्या आएगा, उसके बाद हमें दिया हुआ है चार प्लस दो और उसके बाद में हमें बता दिया गया है कि वन सिक्सटी नाइन भाई आता है। तो अब हमें पता है कि यहाँ पे जो है स्क्वायर करने से ही ये नंबर मिलते हैं, तो ये भी किसी ना किसी संख्या का स्क्वायर ही होगा। तो इतना तो हमें पता ही है कि 169 जो है वो आपका तेरह का स्क्वायर होता है। किसका स्क्वायर होता है, तेरह का। यानी कि ये जो नंबर आएगा यहाँ पर जैसे आठ आया है, यहाँ पे जैसे सात आया है, तो ये टोटल नंबर जो है वो तेरह आएगा, ठीक है। फिर तेरह का स्क्वायर करने से सिक्सटी वन सिक्सटी नाइन आता है। तो भाई देखिए यहाँ पर तो चार और दो छः ही हो रहे हैं, तो हमें तो तेरह बनाना है। तो तेरह बनाने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, सेवन को ऐड कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिए सात और दो नौ हो गए और नौ प्लस चार तेरह हो गए, ठीक है। तो तेरह हो चुके हैं। तो यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सेवन। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। और दोस्तों साथ ही आप लोगों को बताना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में। अनअकैडमी के द्वारा दो नए कोर्सेज को शुरू किया जा रहा है जो कि हैं अपाची एयरफोर्स और संग्राम एनडीए। तो अगर अब आप लोग भाई एयरफोर्स एग्जाम या फिर एनडीए एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इन कोर्सेज के लिए इनरोल कर सकते हो। काफ़ी शानदार कोर्सेज होने वाले हैं, डिफेंस के टॉप एजुकेटर्स के द्वारा आपको यहाँ पे बेसिक से पढ़ाया जाएगा, जिससे कि आप लोग एयरफोर्स और एनडीए एग्जाम को आसानी से क्लियर कर लोगे। तो अगर आप लोग इनके लिए इनरोल करना चाहते हो तो आप लोगों को अनअकैडमी का लर्नर ऐप को इंस्टॉल करना होगा, जिसकी लिंक आपको हमारे इस वीडियो के नीचे Description बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में आप लोगों को सिंपली उस पर रजिस्टर कर लेना है और जैसे ही आप लोग रजिस्टर कर लोगे आप लोगों से कोर्स सिलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो आपको डिफेंस की कैटेगरी में चूज़ करना है एनडीए, एयरफोर्स एक्सवाई और नेवी को। जैसे ही आप लोग सिलेक्ट कर लोगे उसके बाद में आपको गेट Subscription का ऑप्शन पूछा जाएगा, तो आप लोगों को भाई वहाँ पे क्लिक करना होगा और वहाँ से जो है एक Subscription प्लान को चूज़ करना है। जैसे ही आप लोग Subscription प्लान को चूज़ कर लोगे आपसे पूछा जाएगा Refferal Code. तो Refferal Code में आप लोगों को Defence Point ज़रूर से फिल कर देना है, जिससे कि आप लोगों को अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से भाई आप लोग इन कोर्सेज़ के लिए एनरोल कर सकते हो। सारी लिंक्स जो है आप लोगों को हमारे इस वीडियो के नीचे Description बॉक्स में दी गई है और जल्दी ही जो है इन कोर्सेज़ की प्राइस भी हाइक होने वाली है, तो टाइम रहते आप लोग इनके लिए एनरोल कर लो, ठीक है। तो अब देखिए भाई क्वेश्चन नंबर दो, और यहाँ पर इस क्वेश्चन में देखिए दोस्तों आपको तीन फिगर दिए हुए हैं, फिगर ए, फिगर बी और फिगर सी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि ये जो तीसरी आकृति है यानी कि सी नंबर वाली, इसमें ये जो क्वेश्चन मार्क है ये किसको रिप्लेस करेगा ऑप्शंस में से, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क किसको रिप्लेस करेगा फिगर सी में, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कोई भी एक फिगर पहले उठा लेंगे और उसमें चेक करेंगे कि हो क्या रहा है। उसके बाद में सेम वही चीज़ जो है भाई कंटिन्यू होगी दूसरे वाले फिगर में भी और तीसरे वाले फिगर में भी, जिससे कि हम लोग इजीली आंसर निकाल लेंगे। काफ़ी शानदार क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट भी हो जाता है क्योंकि आपके एसएससी के एग्जाम में भी आ चुका है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा भाई, यहाँ से एक फिगर उठा लेता हूँ पहले वाला, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है एक फिगर बना लेता हूँ पहले वाला, जिसमें हमें दिया हुआ है फाइव, फोर, ट्वेंटी और नाइन। अब हमें ये बताना है कि ये जो थर्ड फिगर है इसमें ये क्वेश्चन मार्क वाली जगह पे क्या आएगा, ठीक है, ये बताना है। तो, तो हम सबसे पहले देखेंगे कि पहले वाले फिगर में हुआ क्या है। तो भाई हमें यहाँ पर जो है पहले बॉक्स में नंबर दिया हुआ है फाइव, उसके बाद सेकंड में दिया हुआ है फोर, फिर थर्ड में जो है ट्वेंटी और फिर फोर्थ में नाइन। तो ये यहाँ पे हुआ कैसे है? तो भाई देखिए अगर मैं पाँच को चार से गुणा कर दूँ, ठीक है, यानी कि इंटू कर दूँ, तो मुझे ट्वेंटी मिलता है, ठीक है, और जो कि ट्वेंटी यहाँ पर थर्ड वाले में दिया हुआ है, ठीक है।
और यदि पाँच और चार को मैं ऐड कर दूं तो मुझे मिलता है नाइन, और नाइन जो कि आपको फोर्थ में दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हुआ क्या है कि जो ऊपर दो नंबर दिए हुए हैं उनको पहले तो इंटू किया गया है और उसके बाद में उनको ऐड किया गया है। जैसे कि आगे फिगर में भी हम चेक करेंगे कि यही हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। तो भाई अब जो है मैं सेकंड वाला फिगर यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमें क्या क्या दिया हुआ है, तो थ्री, एट, ट्वेंटी फोर और इलेवन। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ऊपर वाले दो नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे। तो तीन को अगर मैं आठ से इंटू करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, ट्वेंटी फोर। बिल्कुल सही है, हमें यहाँ पर ट्वेंटी फोर दिया गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर थ्री और एट को ऐड कर लेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, आठ और तीन ग्यारह, बिल्कुल सही बात है। तो सेम यही चीज़ जो है भाई हम अप्लाई करेंगे थर्ड वाले फिगर में भी। तो चलिए हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह पे। तो मैं यहाँ पे थर्ड फिगर बना लेता हूँ सबसे पहले। यहाँ पर हमें दिया हुआ है अंदर नाइन, फोर और यहाँ पर थर्टीन। तो यहाँ पे ये बताना है कि क्या आएगा। तो हम क्या करते हैं भाई, सबसे पहले नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करते हैं। तो नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करने पे क्या मिलेगा, थर्टी सिक्स, क्योंकि नौ चौके छत्तीस। और फिर देखिए नाइन को अगर फोर से प्लस करते हैं तो क्या आ जाता है, नौ और चार तेरह, बिल्कुल सही है। यानी कि ये जो क्वेश्चन मार्क था उसकी जगह पे रिप्लेस हो जाएगा भाई थर्टी सिक्स, ठीक है। यानी कि इनको इंटू किया गया है ऊपर वाले दो नंबर को, यानी कि नौ चौके छत्तीस। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसको सॉल्व किया है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी थर्टी सिक्स, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन भाई आपको यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर आपको कुछ नंबर्स दे रखे हैं और आपको ये बताना है कि ये जो दूसरा कॉलम है इसमें आपको जो क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है ये किसको रिप्लेस करेगा, ठीक है। फिगर में जो है क्वेश्चन मार्क किसको रिप्लेस करेगा ये बताना है। तो भाई सीरीज़ के जो क्वेश्चन होते हैं या फिर आपके मिसिंग नंबर के जो भी क्वेश्चन होते हैं इनको आप लोग अलग-अलग तरीक़ों से सॉल्व कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि मैं जो आपको तरीका बताऊं या फिर पैटर्न बताऊं उसी से आपको आंसर मिले, ठीक है, ऐसा नहीं है। आप लोग जो है दूसरे तरीके से भी इनका आंसर निकाल सकते हो। तो काफ़ी लोगों ने जो है मुझे बोला भी था कि सर इस क्वेश्चन को हम दूसरे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं क्या, कि मेरा आंसर तो जो है भाई दूसरे तरीके से भी आ रहा है, ठीक है। तो हाँ भाई आप लोग जो है इन क्वेश्चंस को कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको आंसर निकालना होता है, ठीक है। चलिए तो देखिए इस फिगर में यहाँ पे क्या हो रहा है। तो थर्ड फिगर में भाई मैं क्या करूँगा, यहाँ पर चेक करता हूँ। देखिए पाँच दिया हुआ है इधर, इधर दो दिया हुआ है और बीच में आया हुआ है तीन, यानी कि अगर मैं इस पाँच में से दो को कम कर दूँ यानी कि घटा दूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। और इस तरीके का क्वेश्चन जो है मैंने आपको पार्ट वन में भी करवाया है, तो अगर आप लोगों को याद है तो इस टाइप का क्वेश्चन जो है मैंने आपको पार्ट वन में करवाया है, ठीक है। देखिए फिर हम क्या करेंगे भाई, सेम यही चीज़ जो है दूसरे वाले में भी करेंगे। तो आठ में से चार को मैं यहाँ से घटा देता हूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, चार, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे रिप्लेस होना चाहिए चार, ठीक है। लेकिन जो है हम चेक कर लेते हैं कि थर्ड रो में भी ये हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। तो भाई छः में से मैं घटा लूँगा एक, तो अब मुझे पाँच मिलता है या फिर नहीं मिलता है, बिल्कुल मिलता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे हुआ क्या है, ये जो फर्स्ट नंबर दिया हुआ है और थर्ड नंबर दिया हुआ है, इनको आपस में एक दूसरे से घटा दिया गया है, यानी कि माइनस कर दिया गया है। तो पाँच में से दो गए, तीन मिल गया, जो कि तीन हमें यहाँ पर बीच में दिया हुआ है। उसके बाद में सेकंड रो में आठ में से चार गए तो भाई चार मिल गए, यानी कि जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पे रिप्लेस हो जाएगा फोर। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option number D. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। तो चलिए भाई अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखिए दोस्तों अब दिया गया है आपको क्वेश्चन नंबर फोर और यहाँ पर आपको इस क्वेश्चन में बोला गया है कि which is best suited to be placed in the place of question mark in this figure. यानी कि ये जो आपको नीचे आकृति दी हुई है, इस आकृति में ये जो क्वेश्चन मार्क है ये ऑप्शंस में से किसको रिप्लेस करेगा। पिछले वीडियो में काफ़ी लोगों ने बोला था कि सर क्वेश्चन आपने हिंदी में ऐड नहीं किए हैं, तो यहाँ पर जो है भाई लैंग्वेज आपकी कोई डिफिकल्ट नहीं है, आप लोगों को ईजिली समझ आ जाएगी। और अगर आप लोग कोस्ट गार्ड को ज्वाइन करना चाहते हो तो भाई आपको इतनी तो इंग्लिश आनी भी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इंग्लिश भी आपकी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, आपके एग्जाम में पंद्रह मार्क्स की इंग्लिश आने वाली है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे करना क्या है कि आपको बताना है कि ये जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पे क्या आएगा, ठीक है। देखिए तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये फिगर जो है वो ड्रॉ कर लेता हूँ। तो भाई यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दे दिया गया, फिर सेवन, फिर इलेवन और फिर ट्वेंटी। तो अब हमें यहाँ पर ये चेक करना है कि इस फिगर में हो क्या रहा है, यानी कि ये सात है, फिर सात से ग्यारह आया कैसे होगा, फिर ट्वेंटी कैसे आया होगा और फिर आगे वाला नंबर क्या आएगा, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर चेक करना होता है। तो देखिए अगर मैं ये सात जो दिया हुआ है इसमें ऐड कर लूँ दो का स्क्वायर, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, देखिए सात प्लस चार, ठीक है, सात प्लस चार कितना हो गया, ग्यारह, यानी कि मुझे जो है ये नीचे वाला नंबर मिल चुका है। अब देखिए भाई नीचे वाला नंबर हमें मिल चुका है सात का साथ में ऐड करने पर दो का स्क्वायर, ठीक है। तो सेम हम यही करेंगे भाई, ग्यारह के साथ में हम ऐड कर लेंगे तीन का स्क्वायर, ठीक है। तो अब देखिए ग्यारह प्लस तीन का स्क्वायर होता है नौ, यानी कि हमें मिल गया ट्वेंटी। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट जो हमारा होगा टर्म उसमें हम क्या करेंगे कि भाई बीस के साथ में ऐड कर लेंगे फोर का स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर टू का स्क्वायर हुआ था, फिर प्लस वन हुआ यानी कि थ्री का स्क्वायर हुआ, अब क्या होगा फिर प्लस वन होगा यानी कि फोर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए भाई बीस प्लस फोर का स्क्वायर तो बीस प्लस सोलह, यानी कि कितना हो जाएगा यहाँ पे थर्टी सिक्स। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे थर्टी सिक्स। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। तो भाई ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, यानी कि हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा थर्टी सिक्स। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो भाई क्वेश्चन नंबर फाइव, और यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन में आपको क्या बोला गया है कि which is best suited to be placed in the place of question mark in this figure, यानी कि ये जो नीचे आकृति आपको दी गई है इसमें क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा ऑप्शन रिप्लेस होगा। तो यहाँ पर देखिए सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा पैटर्न डिफरेंट है, यहाँ पे मतलब कुछ और अलग तरीके से हो रहा होगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है देखिए, पहले मैं फिगर ड्रॉ कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दिया हुआ है भाई आठ, सत्रह और पैंतीस। हाँ भाई देखते ही समझ आ रहा है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं हुआ है। यहाँ पर देखिए पहला नंबर हमें दिया हुआ है आठ, ठीक है, और अगर मैं इस आठ को दो से गुणा कर दूं और उसमें एक ऐड कर दूं, यानी कि सोलह और उसमें एक मैंने ऐड किया तो मुझे मिल गया भाई नीचे वाला नंबर यानी कि सत्रह, ये मिल गया। तो सेम यही चीज़ जो है भाई हम दूसरे के साथ में भी करेंगे, यानी कि दूसरे नंबर के साथ में। तो दूसरा नंबर हमें यहाँ पर दिया हुआ है सेवनटीन। अब अगर सेवनटीन को मैं दो से इंटू करूँ और उसमें एक ऐड कर दूँ, यानी कि सत्रह दूना चौंतीस और एक पैंतीस हो जाएगा भाई, बिल्कुल पैंतीस आपको दिया हुआ है। तो सेम यही चीज़ जो है हम थर्ड टर्म यानी कि पैंतीस के साथ में भी करेंगे। तो अब देखिए पैंतीस इंटू दो, ठीक है, तो पैंतीस इंटू दो कितना होता है सत्तर, प्लस उसमें एक हम ऐड करेंगे यानी कि सेवेंटी वन, तो भाई इकहत्तर हमें मिल जाएगा। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B seventy one. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि इस क्वेश्चन को हमने कैसे सॉल्व किया है। बस क्वेश्चन जो है आप लोगों को कभी-कभी देखते ही समझ में आ जाता है। और दोस्तों साथ ही एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि इन दस या बारह क्वेश्चंस जो भी मैं आपको करवा रहा हूँ इनमें से आपका स्कोर कितना रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और वीडियो को लाइक ज़रूर से करना है यार। तो चलिए भाई अब देखिए क्वेश्चन नंबर छः, और यहाँ पर जो है आपको बताना है कि ये जो फिगर आपको दिया हुआ है इसमें ये जो लास्ट में आपको क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है ये ऑप्शंस में से किसको रिप्लेस करेगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है इस फिगर को देखेंगे। देखिए फिगर में जो है भाई यहाँ पर पहली कॉलम को आप लोग ध्यान से देखिए, ठीक है। अगर मैं इस पहली कॉलम में अगर फोर को इंटू करूँ थ्री से और थ्री को इंटू करूँ टू से, तो क्या मुझे ट्वेंटी थ्री मिलता है? बिल्कुल नहीं मिलता, क्योंकि देखिए चार तीन जा बारह और बारह दूना चौबीस हो जाएगा, यानी कि हमें तो चाहिए तेईस, जो यहाँ पे मिल रहा है ट्वेंटी फोर, यानी कि ये अप्रोच जो है भाई यहाँ पर नहीं लगेगी। फिर जो है हम क्या कर सकते हैं, देखिए अगर मैं इस तेईस को जो है इंटू करूँ दो से और चार को तीन से कर, करूँ इंटू, तो भी भाई हमारा यहाँ पे ये कुछ भी नहीं हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ लग सकती है, देखिए क्या, कि अगर मैं इस फोर का स्क्वायर कर दूँ, ठीक है, प्लस साथ में ही स्क्वायर कर दूँ तीन का, और ये जो हमें नीचे दो दिया हुआ है इसको मैं यहाँ से घटा लूँ, तो भाई ट्वेंटी थ्री मिलता है या फिर नहीं मिलता। तो देखिए दोस्तों, चार का स्क्वायर हो जाएगा आपका सोलह, ठीक है, और तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, और माइनस अगर मैं दो कर देता हूँ तो हाँ भाई यहाँ पर देखिए हमें ट्वेंटी थ्री मिल जाता है, ठीक है, यानी कि ये जो नंबर है वो हमें यहाँ पर मिल जाता है। तो चलिए हम यही चीज़ जो है भाई दूसरी कॉलम के साथ में भी करेंगे। तो यहाँ पर जो है मैं दूसरी कॉलम में तीन का तो स्क्वायर करूँगा प्लस छः का स्क्वायर करूँगा, ठीक है, और साथ ही माइनस करूँगा फाइव को। तो अब हमें ये देखना है कि हमें फोर्टी मिलता है या फिर नहीं मिलता। तो तीन का स्क्वायर हो गया भाई नौ, ठीक है, और छः का स्क्वायर कितना हो जाएगा, छः का स्क्वायर हो जाएगा आपका छत्तीस। अब देखिए माइनस करना है हमें पाँच, ठीक है, तो अब देखिए ये कितना हो जाएगा, ये भाई आपका हो जाएगा पैंतालीस माइनस पाँच यानी कि चालीस। तो भाई चालीस हमें मिल चुका है, यानी कि यहाँ पे भी सेम चीज़ हो रही है, बिल्कुल सही बात है। तो सेम यही अप्रोच जो है भाई हम लगाएंगे थर्ड वाली कॉलम के साथ में भी। तो यहाँ पर मैं वन का स्क्वायर कर दूंगा प्लस एट का स्क्वायर करूँगा और माइनस कर दूंगा सेवन, ठीक है। तो देखिए हमें यहाँ पे क्या मिलता है, तो वन का स्क्वायर तो हो गया वन प्लस एट का स्क्वायर कितना हो जाएगा, आठ का स्क्वायर हो गया चौंसठ, तो यहाँ पे आ जाएगा भाई चौंसठ और माइनस सात। तो पैंसठ में से सात गए, तो पैंसठ में से सात जाने से क्या मिलेगा, अट्ठावन। तो अट्ठावन जो है भाई हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि ये जो क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है यहाँ पर आएगा 58 यानी कि अट्ठावन। तो करेक्ट आंसर दोस्तों हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 58, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, देखिएगा यहाँ पे ध्यान से कि हो क्या रहा है, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन जो है आपके कोस्ट गार्ड में प्रीवियस ईयर्स में भी आ चुका है। तो यहाँ पर देखिएगा कि इसमें हुआ क्या है। तो भाई सबसे पहले मैं एक फिगर को यहाँ से उठा लेता हूँ, ठीक है। तो मैं पहले फिगर को ही यहाँ से ले लेता हूँ और यहाँ पर देखिए हमें नंबर दिया हुआ है एटीन, फिर सेवन और फिर वन ट्वेंटी वन, ये नंबर दिया हुआ है। तो अब देखिए यहाँ पे इस फिगर में हो क्या रहा है। तो भाई अगर मैं अट्ठारह में से सात को कम कर लूँ, ठीक है, यानी कि ये जो अट्ठारह दिया हुआ है इसमें से अगर मैं सात को घटा लूँ तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिलेगा इलेवन, ठीक है। और अब यदि मैं इस इलेवन का स्क्वायर कर दूं तो मुझे भाई नीचे वाला नंबर मिल जाता है वन ट्वेंटी वन।
ये आपको इतना समझ आया, यानी कि हमने किया क्या है, पहले फिगर को बना लिया, उसके बाद में हमने देखा कि यहाँ पर हमें नंबर दिया हुआ है 18 और 7, फिर नीचे दिया हुआ है 121। तो मैं क्या करूँगा, ऊपर वाले जो दो नंबर हैं यानी कि 18 में से मैं घटा लूँगा 7 को, ठीक है। तो मुझे भाई यहाँ पर मिल जाता है 11, ठीक है, 11 मिल गया। अब इस 11 का मैंने स्क्वायर कर दिया, ठीक है, जिससे कि मुझे नीचे वाला नंबर मिल चुका है। तो सेम यही चीज़ जो है भाई हम दूसरे फिगर में भी चेक करेंगे कि ये हो रहा है या फिर नहीं हो रहा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो है दूसरा फिगर देखता हूँ, तो भाई 42 में से जो है मैं 25 को कम कर लेता हूँ, ठीक है। तो 42 में से 25 कम हुआ तो भाई मुझे मिलेगा 17, ठीक है। और 17 का अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो देखिए कितना होता है, 289 होता है, बिल्कुल सही बात है। यानी कि ये सेम चीज़ जो है भाई सेम सेकंड फिगर में भी अप्लाई हुई है। तो थर्ड फिगर में भी ये भाई यही चीज़ होने वाली है, यानी कि 54 माइनस थर्टी सिक्स, तो भाई चौवन में से 36 जाएंगे तो कितने में बचेंगे, 18, ठीक है। और इस 18 का हम अब क्या करेंगे, वर्ग यानी कि स्क्वायर। तो देखिए भाई 18 का स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, 324 होता है, ठीक है। तो भाई 324 जो है हमारा इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए 324 जो है भाई आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है, तो करेक्ट आंसर will be 324 यानी कि 324। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि इस क्वेश्चन को हमने कैसे सॉल्व किया है, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8, और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 8 में आपसे बोला जा रहा है which is the best suited to be placed in the place of question mark in this figure. यानी कि यहाँ पर आपको जो नीचे फिगर दिया हुआ है आपको बताना है कि ये जो थर्ड कॉलम है इसमें यहाँ पर ये जो क्वेश्चन मार्क है ये किसको ऑप्शंस में से रिप्लेस करेगा, यानी कि ऑप्शंस में से जो है यहाँ पर कौन सा नंबर आने वाला है। तो देखिए भाई इस क्वेश्चन को हम कैसे सोल्व करेंगे, तो ये क्वेश्चन भी थोड़ा अच्छा लेवल का हो जाता है, ध्यान से समझिएगा। देखिए मैं बात करूंगा पहले कॉलम के बारे में, यानी कि ये जो 6, 3, 10 और 30 वाला जो नंबर वाला कॉलम दिया गया है इसके बारे में हम बात करेंगे फर्स्ट कॉलम के बारे में, ठीक है। तो देखिए पहली कॉलम में अगर मैं 6 में से 3 को कम कर दूं, ठीक है, तो मुझे क्या मिलता है, 3 मिलता है, 3 मिल गया। अब देखिए हमें जो भी नंबर मिला उसको मैं अगर इंटू कर दूं 10 से, ठीक है, यानी कि नीचे वाले नंबर से इंटू कर दूं, तो देखिए मुझे क्या मिलता है, मुझे भाई नीचे वाला नंबर मिल जाता है, यानी कि 30। ये जो हमें यहाँ पर दिया हुआ है 30, ये हमें मिल जाता है, ठीक है। तो यही चीज़ जो है भाई हम दूसरी कॉलम के साथ में भी अप्लाई करेंगे। तो देखिए दोस्तों अगर मैं इस 9 में से 5 को कम करूं, ठीक है, तो 9 में से 5 कम करने से मुझे क्या मिलेगा, 4 मिल जाएगा, ठीक है। अब इस 4 को हमें नीचे जो नंबर दिया हुआ है यानी कि 7, इससे मैं अगर इसको इंटू करूं यानी कि मल्टीप्लाई करूं तो मुझे 28 मिलता है या फिर नहीं, बिल्कुल मिलता है, सही है। यानी कि ये जो है 28 हमें मिल चुका है। तो सेम यही चीज़ जो है भाई हम चेक करेंगे थर्ड वाली कॉलम के साथ में भी, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों सात माइनस दो तो हमें क्या मिल गया पाँच, ठीक है। अब देखिए नीचे हमें यहाँ पर दे दिया गया है ट्वेंटी फाइव, तो ये जो ट्वेंटी फाइव है ये कैसे आना चाहिए, तो भाई पाँच को जो है किसी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई किया जाएगा जो कि ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो अब पाँच को जो है मैं किस नंबर से गुणा करूं या फिर मल्टीप्लाई करूं कि मुझे भाई इक्वल टू में मिल जाए ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि अगर मैं पाँच को पाँच से ही इंटू करूं तो मुझे मिलेगा भाई ट्वेंटी फाइव, जो कि हमें नीचे दिया हुआ है। तो ये जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पे भाई आ जाएगा फाइव, ठीक है। क्योंकि देखिए सेकंड वाली कॉलम देखिए उसमें भाई यहाँ पर सात से गुणा हो रहा था जो कि हमें यहाँ पर दिया हुआ था, जिससे कि ट्वेंटी एट मिल जाता था। फर्स्ट वाली कॉलम में भाई यहाँ से थ्री को इंटू कर रहे थे हम दस से, जिससे कि हमें थर्टी मिल जा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि सात में से दो घटाए तो हमें मिला पाँच, लेकिन जो है हम कौन से नंबर से इसको इंटू करें कि भाई हमें ट्वेंटी फाइव मिल जाए। तो भाई अगर मैं फाइव को फाइव से ही इंटू करूँ तो मुझे ट्वेंटी फाइव मिल जाता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी फाइव, ठीक है, क्योंकि फाइव को फाइव से इंटू करने से हमें मिलता है ट्वेंटी फाइव। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, आ सकता है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है भाई आपको क्वेश्चन नंबर नाइन, बहुत ही धाकड़ क्वेश्चन है, एकदम टॉप लेवल का क्वेश्चन है। सोचिए आप लोग कि कैसे इसको सॉल्व करोगे, ठीक है। एकदम दिमाग को मतलब अच्छा कर देने वाला क्वेश्चन है। देखिए मतलब अगर आपकी सोचने की कैपेसिटी है तो भाई आप लोग जो है इस क्वेश्चन को बना लोगे, ठीक है। अगर आप लोगों ने पिछले वाले सारे क्वेश्चंस देखे हैं, अप्रोच समझी है और प्रैक्टिस अगर की है तो भाई ये क्वेश्चन जो है आपको देखते ही समझ आ जाएगा, वरना भाई नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे। वैसे देखा जाए तो क्वेश्चन ईजी है, लेकिन थोड़ा सा नंबर्स वगैरह देख करके आपको जो है यहाँ पर लग सकता है कि भाई क्वेश्चन हार्ड है, ठीक है। देखिए हमें यहाँ पर एक ट्राइंगल दिया हुआ है और बाहर जो है कुछ नंबर लिखे हुए हैं, जैसे कि 484, पहला वाला फिगर मैं ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर 484, फिर यहाँ पे जो है 576 और यहाँ पर जो है लिखा हुआ है नीचे 529 और बीच में जो है कुछ नंबर लिखा हुआ है यानी कि 69। तो हमें जो है भाई ये बताना है कि ये जो सेकंड फिगर है इसमें जो बीच में ये जो कुछ नंबर नहीं है यानी कि क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, ये किसको रिप्लेस करेगा ऑप्शंस में से, ठीक है। यानी कि यहाँ जो 69 दिया हुआ है तो सेकंड में क्या आएगा भाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कि हो क्या रहा है। तो अगर आप लोगों ने इस फिगर को ध्यान से देखा है और थोड़ा बहुत भी समझा है तो आपको एक चीज़ पता चली होगी कि ये जो नंबर दिए हुए हैं, चाहे वो 576 हो, 484 हो, 69 हो या फिर आपका 529 हो, ये जो है किसी ना किसी नंबर का भाई स्क्वायर है, ठीक है। स्क्वायर है, बिल्कुल है। देखिए सबसे पहले शुरू करते हैं 484 से। तो देखिए भाई चार सौ चौरासी ये स्क्वायर होता है भाई आपका 22 का, ठीक है। और मैंने आपको पहले ही क्वेश्चन में, पार्ट वन के पहले ही क्वेश्चन में बोला था कि आपको भाई मिसिंग नंबर में कोई भी अप्रोच लगानी पड़ सकती है, चाहे आपको डिवाइड करना पड़े, मल्टीप्लाई करना पड़े, गुणा करना पड़े, कम करना पड़े, जोड़ना पड़े, ठीक है, वर्क करना पड़े, क्यूब करना पड़े, कुछ भी करना पड़ सकता है भाई आपको यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर जो है लॉजिक आपके पूरा माइंड का खेल है कि आप भाई क्वेश्चन को कैसे लेते हो और कैसे सॉल्व करते हो। तो देखिए चार सौ चौरासी जो कि होता है बाईस का स्क्वायर, ठीक है। फिर देखिए पाँच सौ उनतीस, पाँच सौ उनतीस जो कि होता है भाई तेईस का स्क्वायर, ठीक है। और ये जो दिया हुआ है फाइव सेवेंटी सिक्स, ये भाई आपका होता है ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, यानी कि चौबीस का स्क्वायर। यानी कि ये जो तीनों नंबर दिए हुए हैं ट्रायंगल के बाहर, ये जो है भाई किसी ना किसी के स्क्वायर हैं। जैसे कि चार सौ चौरासी बाईस का स्क्वायर है, पाँच सौ उनतीस तेईस का स्क्वायर है और पाँच सौ छिहत्तर चौबीस का स्क्वायर है, ठीक है। अब देखिए ये सिक्सटी नाइन कैसे आया, ठीक है। तो अगर मैं ये जो नंबर दिए हुए हैं हमें बाईस प्लस तेईस और प्लस चौबीस, ठीक है, ये बाईस हो गया, ये तेईस हो गया और ये चौबीस, अगर मैं इन तीनों को ऐड कर लूँ, ठीक है, बाईस प्लस तेईस प्लस चौबीस, तो भाई मुझे मिल जाता है सिक्सटी नाइन। यानी कि हमें जो पहले बाहर नंबर दिए हुए थे उनको हमें पता है करना है कि ये किन के स्क्वायर हैं, ठीक है, और उसके बाद में हमें जो है जो नंबर मिलेंगे उन्हें ऐड कर देना है, ठीक है, जिससे कि हमें यहाँ पर फिगर के अंदर वाला नंबर मिल जाएगा। तो सेम यही चीज़ जो है भाई हम सेकंड फिगर के साथ में भी करेंगे, जिससे कि हमें क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा नंबर आएगा वो पता चल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं फिगर बना लेता हूँ सबसे पहले। तो हमें यहाँ पर ये जो है ट्रायंगल दिया हुआ है और इसमें जो है भाई नंबर लिखे हुए हैं 289, 256 और 225। तो अब जो है आपको सबसे पहले ये पता करना है कि ये जो नंबर्स हैं वो किसके स्क्वायर हैं, ठीक है। तो देखिए भाई दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन किसका स्क्वायर होता है, तो दो सौ छप्पन बाई स्क्वायर होता है आपका सोलह का, यानी कि सिक्सटीन का, ठीक है। उसी तरीके से दो सौ पच्चीस, तो भाई टू ट्वेंटी फाइव जो है वो स्क्वायर होता है आपके पंद्रह का, यानी कि फिफ्टीन का। और टू एटी नाइन जो कि आपका स्क्वायर होता है सेवनटीन का, ठीक है। इतना क्लियर है। अब देखिए हम क्या करते हैं, अंदर वाला नंबर पता करने के लिए हमें जो भी नंबर मिलते हैं जिनका भी ये स्क्वायर होता है उन नंबर्स को ऐड करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, पंद्रह प्लस सोलह और प्लस सत्रह, ठीक है। तो पंद्रह प्लस पंद्रह तीस और एक इकतीस, इकतीस प्लस सत्रह यानी कि हो जाएगा भाई फोर्टी एट, यानी कि 48 यहाँ पर अंदर की ओर आएगा, ठीक है, यानी कि 48 लिखा जाएगा भाई फिगर के अंदर। तो करेक्ट आंसर दोस्तों इस क्वेश्चन के लिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 48। बड़ा ही धाकड़ क्वेश्चन था, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हो जाता है, ध्यान से समझिएगा, अगर समझ नहीं आया तो फिर से वीडियो को देख लीजिएगा रिवाइंड करके, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आज के इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। और यहाँ पर जो है भाई आपको लास्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि तीनों आकृतियों का आपस में किसी न किसी प्रकार से संबंध है, यानी कि अब जो ये तीनों फिगर आपको दिए हुए हैं ये एक दूसरे से किसी न किसी तरीके से रिलेट करते हैं। वो हमें नहीं पता है कि कैसे ये रिलेट करते हैं, लेकिन ये रिलेट करते हैं। तो आपको ज्ञात करके बताएं कि ये जो प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पर, इसके स्थान पर ऑप्शंस में से कौन सा नंबर आएगा, ये आपको बताना है कि ऑप्शन ए, बी और सी, डी में से कौन सा यहाँ पर आएगा, ठीक है, जबकि तीनों फिगर आपस में एक दूसरे से रिलेट करते हैं। तो देखिए भाई काफ़ी शानदार क्वेश्चन हो जाता है ये भी। यहाँ पर देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ जो तीनों फिगर है ये एक दूसरे से रिलेट करते हैं। तो सबसे पहले भाई मैं ये वाला नंबर चेक करता हूँ, ठीक है। तो हमें यहाँ पर दिया हुआ है थर्टी सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर दिया हुआ है सेवेंटी टू, यहाँ पर दिया हुआ है वन फोर्टी फोर। तो यहाँ पे हो क्या सकता है, देखिए अगर मैं इस थर्टी सिक्स को भाई इंटू करूँ टू से, ठीक है, तो छत्तीस को अगर मैं दो से गुणा करूँ तो मुझे मिल जाता है बहत्तर, जो कि हमें यहाँ पर सेकंड फिगर में नंबर दिया हुआ है, ठीक है। और अगर मैं इस बहत्तर को इंटू करूँ दो से, ठीक है, तो मुझे मिल जाता है वन फोर्टी फोर, जो कि आपको यहाँ पर थर्ड फिगर में दिया हुआ है। यानी कि यहाँ पर ये जो फिगर है वो आपस में एक दूसरे से रिलेटेड है इंटू टू के मल्टीप्लाई पर, ठीक है। तो सेम यही चीज़ जो है भाई हम इधर वाले में भी देखेंगे पंद्रह, तीस और साठ के साथ में। तो भाई अगर मैं पंद्रह को इंटू करूँ दो से तो मुझे यहाँ पर मिलता है तीस, बिल्कुल सही है, तीस दिया हुआ है। अब देखिए इस तीस को अगर मैं इंटू करूँ यहाँ दो से तो मुझे मिलता है साठ, बिल्कुल सही बात है, यहाँ पर भी साठ दिया हुआ है। तो सेम यही चीज़ जो भाई हम अट्ठाईस और छप्पन के साथ में करेंगे, जिससे कि हमें जो है यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा ये पता चल जाएगा, ठीक है। तो देखिए अट्ठाईस इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे इंटू टू से, तो अट्ठाईस को दो से गुणा करने पर छप्पन, बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपको छप्पन दिया हुआ है। और फिर से जो है भाई इस छप्पन को हम मल्टीप्लाई करेंगे टू से, तो छप्पन को अगर मैं दो से गुणा करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा एक सौ बारह, ठीक है। तो एक सौ बारह भाई मुझे मिल चुका है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन के लिए हमारा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए छप्पन को दो से गुणा करेंगे तो हमें एक सौ बारह मिल जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। तो इस क्वेश्चन के लिए दोस्तों हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक सौ बारह। और ये जो फिगर थे आपस में रिलेटेड थे, इंटू टू की मल्टीप्लाई पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ देखिए अट्ठाईस दूना छप्पन और छप्पन इंटू दो एक सौ बारह, ठीक है। चलिए आई होप आप लोगों को सारे समझ आ गए होंगे क्वेश्चन। अब दोस्तों एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है क्विज फॉर यू में, ठीक है, और आपको जो है यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पर आपको एक फिगर दिया हुआ है, ठीक है, और इस फिगर में जो है कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं और आपको ये बताना है कि ये जो फिगर है इसमें ये जो क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है ये ऑप्शंस में से किसको रिप्लेस करेगा, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने दोनों वीडियोस को पूरी तरीके से देख लिया है और क्वेश्चंस की अगर थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की है तो इस क्वेश्चन को आप लोग भाई इजीली बना लोगे। तो इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा नीचे कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो अगर वीडियो दोस्तों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना है और दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।